हलो एवरिवन, वेलकम तो लख्य एजूगेशन और आज हम देखेंगे क्लास 12 की जोगरोपी, फंडामेंटल सब्यूमोन जोगरोपी का चेप्टर नमर 5 जो है आपका प्राइमरी एक्टिवर्टीज, उसका एक टॉबिक दे रखा है मेडिटेरेनियन एगरिकल्चर, तो आपका जो वर्ड में मेडिटेरेनियन वाला रीजन है, वर्ड में आपने देखा हुआ, ये वर्ड का मैप है, मैप की आपको अच्छी प्रेक्टेस होनी चाहिए, Mediterranean region कहा है ये वाला जो region है इसको हम बोलते है Mediterranean region आप देखो के उपर की साइड में ये तो है Europe continent और नीचे है Africa continent इसके बीच में ये वाला जो region है ये वाला जो region इसको हम बोलते है Mediterranean region इसके आसपास और जैसा climate यहां पर पाए जाता है ऐसा climate और कहीं अगर हो पाए जा रहा है तो वहाँ पे जो खेदी की जाएगी उसको हम बोलेंगे Mediterranean Agriculture आगी बास समझ आपको तो Mediterranean नाम क्यों दिया गया है क्योंकि Mediterranean Sea के आसपास इसको ज़्यादा practice किया ज़्यादा है और यह सबसे ज़्यादा फेमस है citrus fruits के लिए यहाँ आप देख सकते हैं जितने फ्रूट्स दिखा रहे हैं यहाँ और यह और चीज़ के लिए फेमस है यह विटी कल्चर का मनलब होता है ग्रेप की कल्टीवेशन के लिए भी फेमस है Mediterranean agriculture तो इसकी शुरुआत करते हैं तो लॉकेशन बहुत ज़्यादा है जोग्रोफिम आपको बता है व्ल्ड का मैप भी आता है और वहाँ पर पूछ ले आता है कि मेडिटेरियन सी का है तो आप यह एरो लगा हुए यह रहा अफरीका और ऊपर है आपका यह वाला यूरॉप यह चीज़ आपको ध्यान रखने है ठीक है तो मेडिटेरियन एगरी कल्चर की बात करें पहले तो बहुत ही ज़्यादा कॉमर्चियल एगरी कल्चर है इस पेसलाइट है इस पेसलाइट क्यों करें चूँकि इसमें चैनल फरमके अजयरो और विजनेस बढ़े लेबल बढ़तें के जाता है और बिजनिस बढ़नेंर पर मेडी तरिटेरियन पर इपी रिजन कल्टीवेसन ओफ क्रेप्स विटी कल्चर जो अंगुरों की जो खेति करते हैं उसकों क्या होते हैं हुआ है और अच्छा एक बिक्षिज अब आपने पता तो चलेकर यहां अच्छी क्वालेटी के जोफो है एप लिएंट सराव यहांपी कि जोद ग्रेप अच्छी होने में होगा तो हुआ पर आपको देखने को मिलेगा ग्रेप से बनाते हैं जब कि तोड़े inferior quality के जो grapes होते हैं, मतलब थोड़ी गठिया quality के जो grapes होंगे, उसे regions और currents मतलब बनाते हैं, regions और currents का मतलब क्या है, यह regions का मतलब बोलते हैं, kismis और currents को मतलब मोलते हैं, मनक्का, तो अच्छी quality के जो grapes हैं, उससे तो सराब बनाते हैं, wine बनाते हैं, और जो थोड़े h सबनाए जानिक हैं कि सब्सक्राइब जाने। कि सब्तों काुटाइब पर देख सकते हो यह बहुत मतलब यह ट्री दखा रहते हैं आपको पता भी होना चाहिए कैसे लगते हैं अपिक्चर देखने से चीज ज्यादा केलियर हो जाती है इस रिजन के खासे दे रखिए है कि the advantage of Mediterranean agriculture is that more valuable crops such as fruits and vegetables are grown in winters when there is a great demand in Europe and North America market आपको देखने को मिलेगा पहली बात तो यूरोप और नौर्थ अमिर्का समझिए यह वाला मैंने बताया था यूरोप है और यह पूरा ही पूरा है यह नौर्थ अमिर्का नौर्थ अमिर्का हम आपको तीन देश देखने को मिलेंगे एक है मैक्सिगो एक है यूनाइटेट साथ भी समय के और वाइधा के मार्केट में बहूत जाता है इसकी पर रहेती है मदलब जारेन जाता है इसे कि पर यहीं कि एक सब्सक्राइब आप बहुत जै health के सब्रक्राइब दार्चानु पर आपको दीखने हो हुआ जारे हैं fruits हुआ जारे स्वेट्रस fruits तो इनकी बहुत जादा डिमांड रहती है winter seizure में तो अब हम देखेंगे कि Mediterranean agriculture को कहां कहां पर और प्रैक्टिस किया जाता है एक तो मेन लीजिन कुन सा हो गया मेन लीजिन तो हो गया अफिरिका और अप्रिका का यह वाला भाग हो जाएगा नॉर्थ अफिरिका तो नॉर्थ अपरीका में अप्रिका से ट्रॉल क्योंत्र को छॉस्ट थे यहां पर जो cost आएगा इसके आसपास इसको मुझा है Atlantic cost तो इस वाले region में यहां से यहां तक अफ्रीका में आप देखोगे अफ्रीका में यहां से यहां तक आपको कौन सी केती देखने को मिलेगी Mediterranean Agriculture देखने को मिलेगी Southern California यह पूरा हो गया USA USA में इधर की साइड में California है तो California के South वाले इसे में भी Mediterranean Agriculture को ग्रोगे जाता है Central चिली यहां पर आपको देखने को मिलेगी चिली देखने को मिलेगी तो चिली के बीच वाले इसे में ग्रोगे जाती है Southwest पार्ट ऑफ South Africa यह नीचे जो यह country दे रखा इसका नामे South Africa तो South Africa का Southwest वाले पार्ट में भी Mediterranean Agriculture को ग्रोगे जाता है और South and Southwest पार्ट ऑउस्ट्रेलिया यह वाला जो जगह है इस को मुलते हैं Australia तो ऑस्ट्रेलिया एक तो South वाला पार्ट और एक Southwest वाले पार्ट इन दोनों प इसमें North America में तो USA में इधर की साइड में जो रेड़ रेड़ पोर्शन इसको मोलते हैं California तो California में भी आपको देखने को मिलेगी South की साइड में Mediterranean Agriculture को ग्लोग किए जाता है यह आपका जो मैप दे रखा यह है आपका साउथ South America का जो मैप है South America continent है तो South America में इधर कोनी में आपको बिल्कुल यहां पे हलकी सी जो इस्ट्रप जो दिखाई दरी है यह जो country इसका नाम है चिली तो चिली में भी आपको देखने को मिलेगा क्या ग्रोग की जाती है Mediterranean Agriculture ग्रोग की जाती है अफरीका का बिल्कुल South वाला ज Mediterranean Agriculture के बारे में ध्यान रखना बहुत इंपोर्टेंट है सबसे जादा स्में से ट्रस प्रूट्स को ग्रोग किया जाता है और इसमें Olives and fix को भी ग्रोग के जाता है और विटी कल्चर के लिए बहुत जादा फेमस है ग्रेप्स की की जाती है अच्छी क्वालिटी के जो ग्र से उनसे Currents और Regents बनाए जाते हैं मन्दब किसमें और मुनक्का बनाए जाते हैं कहां कहां पर घ्रोग के जाता है ध्यान रखना नौर्थ अफ्रिका में ट्यूनिश्या से अटलांटे कोश्ट तक साउथ अफ्रिका में और चिली में कैलिफॉर्णिया में और मेडिटेरिय चोटे चोटे इसमें से बहुत सारे कोश्शन मन्जाएंगे जैसे कोश्टन बन सकता है विच रिजिजन आप दीवर्ल इज सप्लाइर ऑप डीजुर्ष वर्ल्रीट का कौन सा रीजिन है जो सिट्रस की सप्लाई करता है तो आपको बताना है मेडिटेरिन रीजिन ऐसे को ध्यान रखने हैं चोटे-चोटे कॉश्चन भी बन सकते हैं बड़े-बड़े कॉश्चन भी बन सकते हैं तो थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच कीप लर्दिंग कीप इंजॉइंग और गॉडब्लेश यू ओल